साथियों, देश में तेजी से आ रहे परिवर्तन के बीच, सिक्षा व्यवस्ता और इससे जुड़े आप सभी महानुभाव की भूमी का कितनी एहम है, इसका एक उधारण, मैं अपने गुजरात के मुख्यमंत्री काल के शुरुवात के कालखन का एक अनुभावद बताता। मैं नए नया मुख्यमंत्री बना था, सरकार वरकार की दुनिया से मारा कोई नाता ही नहीं था, मैं बहुत दूर था, अचानक काम आया था, तो मैंने एक कारकम बनाया था, मेरे सभी सचीवों को मैंने कहा कि आप ही आपके डिपार्टमेंट के मुख्यमंत्री है, और उससे गुजरात के सामाने मानुवी के जीवन को क्या लाब होगा, उसका एक आपका वीजन और पूरी डीटेल के साथ प्रेजेंटेशन कीजिए, यह मैंने सभी विभागों के सचीवों को कहा है। और हर दिन शाम को पाँज बजे सभी मेरी मंत्री परिशत के मंत्री और सभी सचीवों हम बैठते थे। प्रेयास करता था। एक दिन और ये कारकम मेरा करीब महिने भर चला था, शाम को पाँज बिजे शुरू होता था, राद दस बजे तो बड़ी मुश्किल से घर जाने की इजाज़त मिलती थी। और बड़ा ही, बड़ा ही इंटेंस के वो कारकम चला। और शायद हिंदुस्तान के इतियास में पहली बार ऐसा हुआ होगा। तो मेरे हाँ उद्योग के जगत के समंदीत प्रिजेंटेशन हुआ है। आने वाले दिशनों में वो उद्योगिक क्या-क्या देखते हैं, आने वाले दिनों में उद्योगिक विकास कैसा होगा, सारा बता रहे थे। तो कार्यकम पुरा होते ही, सिक्षा सचीव मेरे पास आये। क्योंकि दूसरे दिन सिक्षा सचीव का कार्यकम था। उसने कहां, साब मैं तल नहीं कर जाए। मैंने मैं आ देखते हो बह। एक मेने पहले आपको तैयारी करने के लिए कहा और आप लास्ट मोमेंट कह रहे हैं मैं नहीं कर पाऊंगा उन्हों नहीं कि आप तैयार तो है मैं कर सकता हूं लेकिन आज जो मैंने अवद्योगी की विकास का जो प्रेजेंटेशन देखा उसको देखकर के मुझे लगता है क हम बाएं जा रहे हैं वो दाएं जा रहे हैं तो मैं इसकी लाइट में मेरे जो प्रेजेंटेशन है उसको मोडिफाई करने के लिए मुझे समय चाहिए तब जाकर के हम एक इंक्लूजिव ग्रोथ की दिशा में साथ मिलकर करके शिक्षा हो इंडेस्ट्री चल सकते हैं हमें भी अब तो पुरी दुनिया का पता होना चाहिए हर युनिवर्सिटी में काम होना चाहिए कि दुनिया आगे किस तरब जा रही है कैसे जा रही है उसमें हमारा देश कहां है उसमें हमारे युवा कहां है आने वाले 15-20 साल उन बच्चों के हाथ में भरत होने वाला है उनको मैं कैसे तयार कर रहा हूँ यह हमारा बहुत बड़ा धाइप है दोस्तों और इसी तज़ पर हमारे सभी सिक्षन समस्थानों को भी खुद से पूछने की जरूरत है कि क्या हम फ्यूचर रेडी है मैं आज दिन बिता रहा हूँ एक्जाम ले रहा हूँ कॉन्वोकेशन कर रहा हूँ क्या यही मेरा में जिस्पत पर हूँ वही काम है क्या मेरा काम यह है कि मैं ऐसे संस्थान खड़ी करके जाऊंगा कि आज जो बच्चा मेरे स्कूर कॉलेज में आएगा आज आदी कि जब सो साल होंगे जब वो बहुत बड़ी महत्रप्र भूमी का निभाता होगा तब मेरा देश वहाँ पहुचेगा मैं वो विवस्ता आज पैदा करके जाऊंगा आप सबको वर्समान को समालना है आपके पहले जो करके गए हैं उसको आगे बढ़ाना है लेकिन आज जो काम कर रहे हैं उनको फ्यूचर के लिए ही सोचना होगा और व्यवस्ताएं फ्यूचर के लिए विक्सित करनी होगी और क्योंकि आज बच्चों की जिग्यासा ऐसी होती है जिनके उत्तर अभी मैंने कहा मैं जिन बच्चों को मिलका या आए हूँ आपको भी घर में पता चलता होगा छोटे-छोटे आपके पोते-पोती भी आपको सवाल पूछते होंगे आपके नने-मने-बेटे-पोते होंगे आपको सोचना परता होगा अरे बहीं ये कहां सर खा रहा है वो सर नहीं खा रहा है और का सर उसको जवाब नहीं दे पा रहा है दोस्तों वो सावब पूछते आपके हर किसी के घर में ये अनुभाव आया होगा आज की फीडी जीन बातों को लेकर के आती है वो तो गूगल पर दस चीजे समाल पूछते बोले आप क्या कह रहो गूगल तो ये कह रहा है आपको काउंटर करता है बच्चा अब ये बच्चे आपकी उनिवर्सिटी में दस साल के बाद आएंगे तब क्या हाल होगा आपका हमें अभी से त्यार करना होगा आपने आपको आप घर में भी उसके अपनों बेच्चों के साथ मिसमेच अनुभाव कर रहे हैं जब स्कूल कॉलेज के केंपस के अंदर बहुत बड़ी मात्रा में युवापीड़ी होगी इस प्रकार से नई सोज के साथ आई होगी और हम बहां उसके योग्य नहीं होंगे तो उनके साथ कितना बड़ा गहरा अन्याय हो जाएगा दोस्तों और इसलिए आवशक है कि हम भविश्य को जाने समझे व्यवस्ताओं को विक्सित करें मैं भी कुछ दिन पहले डिजिटल इंडिया अभिहान के तहत गांदी नगर में एक एग्जिबिशन देखने गया था वहां सरकारी स्कूल के बच्चे थे बारवी दस्वी या इलेवंध के बच्चे थे वहां बच्चों ने जो प्रोजेक्ट तयार किये थे जो आइडियाज रखे थे, मैं बहुत उसको समझने की देखने का प्रयास कटा था, और मैं प्रभावित हुआ था इन बच्चों के काम से, रिसर्च का ऐसा पोटेंशल, कम उम्र में ऐसे ऐसे इनोवेशन वाली बाते सुनकर मैं दंग रह गया, वहां कई बच्चे, बायोटेक और जेनेटिक्स में इंटरस्टेट थे, उनकी क्लास में जब साइंस की फंडमेंटल्स पढ़ाए जा रहे हैं, तब वो जीन मैपिंग, एफिनेटिज, क्रोमोटरग्राफी और जेनेटिक लाइबरी बेस टूल्स की बात कर रहे थे, अब कित इनकी आधुनिक सोच के मताबिक तयार होंगे क्या, अगर हम इन बच्चों के लिए उनके हायर एजुकेशन में पहुंचने का इंतजार करेंगे, तब तक दुनिया बहुत आगे निकल जाएगे दोस्तों, इसलिए हमें ये अभी से सोचना होगा, कि जिस उम्र में भी प्रबंद हमने सोचना पड़ेगा, हमें अपने संस्थान में ऐसी व्यवस्थाक तयार करने पर काम करना चाहिए